सर मार्केट कभी एक तरफा होती नहीं, शेयर मार्केट की सबसे बड़ी आदत है।
हेलो डियर स्टूडेंट, मैं अंकित चाणक्य प्रतियोगिता एकेडमी में आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि हम क्वेश्चन करते आ रहे थे, उसी क्रम में हमने आज भी कुछ क्वेश्चन लिए हैं जो आपकी परीक्षाओं के लिए बहुत जरूरी होंगे। ठीक है, तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। ठीक है, देखो पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ चुका है आपका, calendar चैप्टर से है पहला क्वेश्चन। इसमें कहा है यदि दस अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को मंगल था तो बताइए बीस जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को कौन सा दिन होगा। तो देखो सबसे पहले कैसे करते हैं इस क्वेश्चन को। जैसे हमें दस अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी का दिन दिया है, क्या दिया है? मंगल। ठीक है, और हमें बीस जुलाई उन्नीस सौ तिरासी का दिन बताना है। तो ये एक बात हमेशा याद रखना, किसी भी डेट के अंदर तीन चीजें होती हैं, डेट, मंथ और ईयर। ठीक है, तीन में से हमें देखो क्या क्या चीज सेम दी हुई है। सेम दी हुई है ईयर, ईयर हमारा सेम है, और जो चीज सेम होती है उससे हमें कोई मतलब नहीं होता है, हमारा आंसर उससे आता है जो चीज अलग है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हमें दस अप्रैल से कहां तक जाना है, बीस जुलाई। दस अप्रैल से बीस जुलाई तक जाना है। तो देखो अप्रैल के दस दिन तो कंप्लीट हो गए, अप्रैल के दस दिन तो कंप्लीट हो गए, आगे को अप्रैल के कितने दिन बचे, बीस, क्योंकि अप्रैल कितने का होता है, तीस का। ठीक है, और बीस को अगर सात से भाग करोगे तो कितना शेष, छह। फिर आया मई, मई कितने का, इकतीस, इकतीस में कितना शेष, तीन। फिर आया जून, जून तीस, तीस में कितना शेष, दो। फिर जुलाई, जुलाई कितने तक लेना है, बीस तारीख तक, बीस में कितना शेष, छह। ये जो शेष बच रहा है कितने से भाग करने पर, सात से भाग करने पर जो शेष बचता है वो ही कहलाता है विषम दिन। यानी बीस को सात से भाग करा छह शेष, इकतीस को सात से भाग करा तीन शेष, तीस को सात से भाग करा दो शेष, और बीस को सात से भाग करा तो छह शेष। अब इन सबको जोड़ दो, छह तीन नौ दो ग्यारह और छह सत्रह, सबको जोड़कर कितना आ रहा है, सत्रह। ठीक है, छह और तीन नौ और दो ग्यारह और छह सत्रह, सात दूनी चौदह, कितना शेष, तीन। अब ये जो तीन शेष बचा है इसे तुम इस दिए हुए दिन में जोड़ दो। मंगल में अगर दो जोड़ते तो बृहस्पति आता, लेकिन तीन जोड़ रहे हैं तो शुक्र आएगा। एक जोड़ोगे तो बुध, दो जोड़ोगे तो बृहस्पति, तो तीन जोड़ोगे तो शुक्र। यानी इसका आंसर हो गया बच्चों शुक्रवार। हमारे ऑप्शन में शुक्रवार दिया हुआ नहीं है तो इसका आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि शुक्रवार आंसर आ रहा है और शुक्रवार ऑप्शन में नहीं है तो आंसर हो गया इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो हमारा है एज से, एज वाले चैप्टर से। इसमें कहा है रीता और गीता की आयु का अनुपात नौ अनुपात सोलह है, दस वर्ष बाद इनकी आयु का अनुपात दो अनुपात तीन होगा। तो बताइए इन दोनों की आयु में कितना अंतर है। तो देखिए बच्चों, अंतर पूछा है तो हमें दोनों की आयु निकालनी पड़ेगी। अगर अंतर नहीं पूछा होता, किसी एक की आयु पूछी होती तो एक की आयु से काम चल जाता। अब हमें दोनों की आयु निकालनी है। तो देखो रीता और गीता की आयु का अनुपात अगर हम देखें ना, तो रीता अनुपात गीता, इन दोनों की आयु का जो अनुपात है वो कितना है, नौ अनुपात सोलह, नौ अनुपात सोलह। कह रहे हैं दस साल बाद, दस साल बाद, दस साल बाद इनकी आयु का अनुपात कितना हो जाएगा, दो अनुपात तीन। ठीक है, तो मैं आपको क्लास में भी बताता हूं कि अगर इस तरीके का कोई सवाल है तो आप कैसे कर सकते हो। अगर आपको रीता की आयु चाहिए तो रीता की आयु का अनुपात ले लो। जैसे रीता की आयु का अनुपात ले लो, रीता की आयु का अनुपात कितना है, नौ। रीता की आयु का अनुपात कितना है, नौ गुणा दूसरे स्टेप में जितने साल पहले या बाद बोला है, चाहे पहले बोला हो या बाद बोला हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बाद बोला है दस साल बाद गुणा दस गुणा तीसरे स्टेप में तुम्हें क्या करना होता है, तीसरे स्टेप में नीचे वाले अनुपात का अंतर, नीचे वाले अनुपात का अंतर, तीन में और दो में कितने का अंतर, एक का, बटे क्रॉस मल्टीप्लाई का अंतर। चौथे स्टेप में क्रॉस मल्टीप्लाई का अंतर यानी नौ तिया सत्ताईस, सोलह दूनी बत्तीस, और सत्ताईस और बत्तीस में कितने का अंतर, पांच का। अब पांच से इसे काट दो, पांच दूनी दस, नौ दूनी अठारह, यानी रीता की आयु कितनी आ गई, अठारह। अगर रीता की आयु पूछी होती तो यही आंसर हो जाता हमारा अठारह, लेकिन हमसे किसकी आयु पूछी है, गीता की। तो गीता की आयु भी हमें निकालनी आनी चाहिए। गीता की आयु में बस क्या चेंज हो जाएगा कि बस क्या हो जाएगा, यहां पर जो अनुपात है वो चेंज हो जाएगा। आपकी बार गीता की आयु का अनुपात लोगे सोलह गुणा कितने साल पहले यह बात बोला है, दस साल बाद, तो गुणा दस गुणा तीसरे स्टेप में इन नीचे वाले अनुपात का अंतर, दो में और तीन में कितने का अंतर, एक का, बटे क्रॉस मल्टीप्लाई का अंतर, सोलह दूनी बत्तीस, नौ तीन सत्ताईस, कितने का अंतर, पांच का, तो पांच दूनी दस, सोलह दूनी बत्तीस, यानी गीता की आयु आ गई बत्तीस और रीता की आ गई अठारह। दोनों की आयु हमने निकालनी, लेकिन हमसे किसका अंतर पूछा है, इनकी आयु का अंतर पूछा है, यानी एक की आयु बत्तीस है और एक की अठारह है, तो अंतर कितने का हो गया, चौदह वर्ष का। कितने का अंतर हो गया, चौदह वर्ष का अंतर हो गया, तो आंसर हो गया बी। समझ गए, इसका आंसर हो गया बी ऑप्शन यानी चौदह। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा MISSING NO से, सीजीएल में आया हुआ सवाल है ये भी, MISSING NO यानी लुप्त पदों को भरना। इसमें क्या होता है, कभी कभी इस टेबल के रूप में दी हुई होती है आकृति, कभी कभी कोई और आकृति दी हुई होती है, उसके अकॉर्डिंग हमें सवाल करना होता है। अब इसमें पहली दिक्कत यह आती है बच्चों को कि इसे हॉरिजेंटल सॉल्व करें या वर्टिकल। तो हमेशा याद रखोगे जिधर को बड़े नंबर हो वो रिजल्ट होता है, जिधर को बड़े नंबर हो वो रिजल्ट होता है, और उधर को ही हम सॉल्व करते हैं। जैसे अगर हम देखें तो इधर है बड़े नंबर, ये है बड़ा नंबर, तो इन तीनों से हमें उनसठ लाना है, इन तीनों से हमें इक्यानवे लाना है, तो हमें देखना है इन तीनों से क्या आएगा। ठीक है, तो एक बार अगर हम गुणा करके देखें तो सात चौक अट्ठाईस दूनी छप्पन, नहीं आ रहा गुणा करके, जोड़ के देखें तब भी नहीं आ रहा, तो जब गुणा करके भी नहीं आ रहा, जोड़ के भी नहीं आ रहा, तो हमें क्या करना होता है, वर्क करके देखेंगे एक बार। सात का स्क्वायर कितना, उनचास, चार का स्क्वायर सोलह, दो का स्क्वायर चार, तो सोलह और चार बीस, और बीस और उनचास कितना हो गया, उनसठ। अब ऐसे इसमें देखो, इसके बाद ये नहीं है कि तुम डायरेक्ट इसको कर दो, पहले आप इसे भी समझोगे कि इसमें ये इक्यानवे आ रहा है वर्क करके या नहीं आ रहा। तो आप देखो तीन का स्क्वायर बच्चों नौ, तीन का स्क्वायर कर दोगे तो नौ, नौ का स्क्वायर इक्यासी, एक का स्क्वायर एक, इक्यासी और एक बयासी और नौ इक्यानवे। तो इसका मतलब यही लॉजिक लग रहा है, तो हम भी इसमें स्क्वायर वाला लॉजिक लगा देंगे। स्क्वायर वाला लॉजिक लगाने का मतलब है दो का स्क्वायर चार, छह का स्क्वायर छत्तीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस। तो देखो छत्तीस और चार चालीस और पच्चीस पैंसठ, दो का स्क्वायर चार, छह का स्क्वायर छत्तीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, छत्तीस और चार चालीस और पच्चीस पैंसठ, यानी सिक्सटी फाइव इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। समझ गए होंगे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा कथन एवं निष्कर्ष से। इसमें क्या होता है, इसमें ना तो आपको गुणा भाग करनी होती है, ना आपको डायग्राम बनाना होता है। इसमें आपको मन में ही, अपने दिमाग में ही इसको एनालाइज करके आंसर लगाना होता है। कथन है ईमानदारी और परिश्रम से व्यक्ति को आर्थिक उन्नति प्राप्त हो जाती है। कथन में कह रहे हैं अगर इंसान ईमानदारी से काम करे और परिश्रम करे तो उसकी आर्थिक उन्नति संभव है, आर्थिक उन्नति प्राप्त होगी। तो इसका मतलब निष्कर्ष कौन सा निकाला जा सकता है इसके द्वारा, ईमानदारी और आर्थिक उन्नति में परस्पर सीधा संबंध है। ऐसे क्वेश्चन को हमेशा रियल लाइफ से ना लेकर के कथन के अकॉर्डिंग सॉल्व करते हैं। देखो कथन में यह बताया है कि यदि कोई व्यक्ति ईमानदारी और परिश्रम से काम करता है तो उसकी आर्थिक उन्नति होती है। तो इसका मतलब निष्कर्ष पहला कह रहा है ईमानदारी और आर्थिक उन्नति में परस्पर सीधा संबंध है, कथन के अकॉर्डिंग बिल्कुल सही बात है, ठीक है। दूसरा है परिश्रम और ईमानदारी हमेशा लाभकारी होते हैं, ठीक है, ये बात भी कथन के अकॉर्डिंग बिल्कुल ठीक है। यानी कथन के अकॉर्डिंग दोनों निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। तो नीचे ऑप्शन होता है इसका दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं, इस तरीके से दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं, ऐसा ऑप्शन आपको मिलता है और इसे आप लगा देंगे, ठीक है। दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं, ये भी सीजीएल में आया हुआ सवाल है, ठीक है। आपको कथन के अकॉर्डिंग देखना होता है कि कथन में जो बात कही गई है उसके अकॉर्डिंग दोनों बातें ठीक है या नहीं है। तो दोनों बातें ठीक है, यहाँ पर दोनों निष्कर्ष अनुसरण करते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा SITTING ARRANGEMENT से। इसमें कह रहे हैं छह लड़कियां एक वृत्ताकार घेरे में बैठी हैं, ठीक है। तो वृत्ताकार घेरे में बैठी हैं तो देखो किस तरीके से आप इन्हें बैठाओगे, ऐसे, ठीक है, एक दो तीन चार। अब दो या तो ऐसे ऐसे बैठा लो या तो ऐसे ऐसे बैठा लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो देखो एक मैंने यहां बैठा दी और एक यहां, सबका मुंह केंद्र की ओर है तो ऐसे एरो लगा दो अंदर की ओर, ठीक है। या फिर इसमें दिया ही नहीं है किधर की साइड मुंह है तो इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ेगा। जब ना दिया हो तब भी आपको अंदर की ओर ही लेना है, ठीक है। जब बाहर की ओर बोलता है तो बाहर की ओर इनका एरो लगा देंगे, ठीक है। अब इसमें कह रहे हैं छह लड़की एक वृत्ताकार घेरे में बैठी है, सरिता जो कि सुषमा के बाईं ओर है, सरिता जो सुषमा के बाईं ओर है, तो देखो सुषमा के बाईं ओर है ना सरिता, तो सबसे वाले व्यक्ति को, सबसे पहले व्यक्ति को तुम यहां पर बैठाना, क्योंकि इसका जो दायां है वो तुम्हारा दायां है और इसका जो बायां है वो तुम्हारा बायां है। कह रहे हैं सरिता जो सुषमा के बाईं ओर है, सुषमा के बाईं ओर है सरिता, कौन है सरिता जो है वो सुषमा के बाईं ओर है, तथा सुधा के दाईं ओर है। सरिता के बारे में बताई गई हैं दोनों बातें कि सरिता सुषमा के तो बाईं ओर है, लेकिन सुधा के कहां पर है? दाईं ओर। अगर सुधा के दाईं ओर है तो इसका मतलब इधर होगी सुधा, सुधा के दाईं ओर हो गई। देखो सरिता, सुधा देखो सुषमा के बाईं ओर हो गई सरिता और सुधा के दाईं ओर हो गई। अब कह रहे हैं सरिता के सामने शिल्पी है, सरिता के सामने शिल्पी है तो शिल्पी तो यहाँ पे आ जाएगी भाई। सरिता के सामने कौन है? शिल्पी। अब कह रहे हैं शिल्पी सरोज के बाईं ओर तथा शोभा के दाईं ओर है। ये जो शिल्पी है ना, ये सरो, सरोज के तो बाईं ओर है और सुधा के दाईं ओर। देखो शिल्पी सरोज के बाईं ओर जब ही तो आएगी जब सरोज यहां पे आओ, ठीक है, और सुधा यहां पर। शिल्पी सरोज के बाईं ओर तथा शोभा, यहां पे कौन आ जाएगी? शोभा, शोभा के दाईं ओर है, ठीक है। तो शोभा के दाईं ओर हो गई, ये शोभा है। अब यहां तक ये डायग्राम बन गया, सारे लोग बैठ गए। अब उसके बाद इसमें क्वेश्चन दिया है कि यदि सरोज सरिता से एवं शोभा सुषमा से अपना स्थान बदल ले, कह रहे हैं सरोज जो है सरिता से, ठीक है, सरोज और सरिता आपस में अपना स्थान बदल लेंगी, तो यहाँ पे सरोज है, यहाँ पे कौन आ जाएगी? सरिता, और यहाँ पे सरिता है, यहाँ पे कौन आ जाएगी? सरोज, ठीक है, यहाँ पर अब आ जाएगी सरोज, ठीक है, और वहां पर कौन पहुंच जाएगी? सरिता। इन दोनों ने अपना स्थान बदल लिया। उसके बाद देखो शोभा सुषमा से, शोभा की जगह कौन आ जाएगी? सुषमा, ठीक है, और सुषमा की जगह कौन चली जाएगी? शोभा, ठीक है। इन्होंने अपना स्थान बदल लिया, पहले वो वाला स्थान था, अब चेंज कर लिया। तो कह रहे हैं तो बताइए कि सरिता के सामने कौन बैठेगी, तो सरिता इस टाइम यहां पर बैठी है, तो इस कंडीशन में सरिता के सामने कौन बैठेगी? शोभा। पहले हमने डायग्राम बनाया बिल्कुल सही वाला, उसके बाद इन्होंने जो चेंज कराई कंडीशन, फिर हमने चेंज कर ली इस तरीके से क्रॉस लगा लगा के, ठीक है। फिर हम कह रहे हैं कि सरिता के सामने कौन बैठेगी, इस क्रम में कर दिया जाए तो सरिता के सामने कौन बैठेगी बच्चों? शोभा। ऑप्शन ए इसका आंसर हो गया शोभा। बात क्लियर हो गई, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा CODING DECODIN से। देखो CODING DECODIN में क्या है बच्चों कि जब तक आपको ये पता नहीं है कि इनके नंबर क्या होते हैं तब तक आप इसका सवाल जल्दी से नहीं कर सकते। गार्डन को किसी भाषा में लिखा गया एच बी एस, तो बताओ ब्राइट को क्या लिखा जाएगा? ये क्वेश्चन है, ब्राइट को क्या लिखा जाएगा। तो हमेशा याद रखोगे गार्डन को एच बी एस लिखा गया है तो ब्राइट को क्या लिखा जाएगा। तो सबसे पहली बात, जब इधर की साइड छह अक्षर हैं और इधर की साइड तीन अक्षर हैं, या इधर की साइड आठ अक्षर हैं और इधर की साइड चार अक्षर हैं, यानी आधे अक्षर हैं, तो समझ जाना कि दो अक्षरों को जोड़ के एक अक्षर बना दिया गया है। कैसे? देखो पहले इनके नंबर लिखो, छह एक अठारह चार पांच चौदह, ऐसे यहां पर आठ बाईस उन्नीस, ऐसे ये लिखो दो अठारह नौ सात आठ बीस। तो देखो छह और एक अगर दोनों को जोड़ दिया तो सात, देखो छह पे नहीं होता है जी, जी कितने पर होता है? सात पर, सात और एक दोनों को जोड़ दिया तो आठ, ऐसी अठारह और चार दोनों को जोड़ दिया तो बाईस, पांच और चौदह दोनों को जोड़ दिया तो उन्नीस, ठीक है। यानी दो नंबरों को जोड़ने के बाद एक नंबर बना दिया जा रहा है, तो हम भी दो और अठारह कितना कर देंगे बच्चों? बीस। बीस पर क्या आता है? टी। बीस पर क्या आता है? टी। नौ और सात सोलह, सोलह पर क्या आ जाएगा? पी।
आठ और बीस अट्ठाईस, अट्ठाईस पर क्या आएगा बी, क्योंकि छब्बीस के बाद दो अक्षर और सत्ताईसवां ये अट्ठाईसवां बी, यानी टी पी बी। इसका आंसर क्या हो गया टी पी बी, यानी ऑप्शन ए। इसमें क्या हो रहा है बच्चों, दो अक्षरों के नंबर जोड़कर एक अक्षर बना दिया जा रहा है। सात और एक आठ, अठारह और चार बाईस, पांच और चौदह उन्नीस, ऐसे हमने कर दिया दो और अठारह बीस, नौ और सात सोलह, आठ और बीस अट्ठाईस, यानी इसका आंसर हो गया टी पी बी। समझ में आ गया, इसका आंसर हो गया टी पी बी। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन हमारा है त्रिभुज वाले से। इसमें हमें त्रिभुज गिनने हैं। तो देखो त्रिभुज किस तरीके से गिनते हैं, एक और दो तीन इसके हो गए, ठीक है। अब देखो एक और दो तीन इसके हो जाएंगे इस वाले की पोर्शन के। एक देखो तीन तो यहां तक के हो गए, तीन इसमें कौन कौन से गिने गए, एक दो और एक बड़ा वाला तीन। अब तीन इस वाले के और तीन बाहर वाले के, तीन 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 कितना हो गया नौ। अब देखो नौ में कौन कौन से गिने गए हैं, देखो नौ में देखो सारी इस वाली भुजा को आधार मान के गिने गए हैं। कैसे है, ऐसे एक दो और एक बड़ा वाला, कितने हो गए तीन। उसके बाद देखो ये वाले तीन कौन से गिने गए, चार पांच और एक बड़ा वाला छह। उसके बाद देखो एक ये सात और एक ये आठ और एक बड़ा वाला नौ। ये तीन तीन जो गिने गए हैं, तीन इसके तीन इसके, ये इस प्रकार से हो रहे हैं नौ, जो मैंने गिन के बताए हैं अभी, ठीक है। उसके बाद जो हमारे अभी तक नहीं गिने गए उन्हें देख लेंगे एक बार। गिने कौन कौन से नहीं गए, देखो ये नहीं गिना गया एक भी बार, दस। ऐसे ये किधर बनने आया, ये नहीं गिना गया। ऐसे ये बनने आया बारह, ऐसे ये तेरह। उसी तरीके से इन दोनों को मिलाकर बनने आया है एक चौदह, इन दोनों को मिलाकर चौदह, और ऐसे इन दोनों को मिलाकर पंद्रह, ठीक है। तो कुल मिलाकर इसके त्रिभुज कितने बनने हैं, पंद्रह। कैसे बनने हैं, तीन इस वाली के, तीन इसके, तीन इसके, नौ तो यही हो गए। उसके बाद दस ग्यारह बारह तेरह, उसके बाद दो दो को मिलाकर एक यहां से यहां तक चौदह, एक यहां से यहां तक पंद्रह, ठीक है। कितने त्रिभुज हो गए, पंद्रह त्रिभुज हो गए टोटल, यानी इसका आंसर हो गया पंद्रह, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है CODING DECODIN से, फिर से कह रहे हैं यदि नारंगी को मक्खन, मक्खन को साबुन और साबुन को स्याही, यानी इसमें बहुत लंबी डिटेल दी जाती है कि नारंगी को मक्खन, मक्खन को कहा गया है साबुन, साबुन को कहा गया है स्याही, और स्याही को कहा गया है शहद, स्याही को कहा गया है शहद, और शहद को किया गया है लाल। तो कह रहे हैं कपड़े की धुलाई में क्या प्रयुक्त होगा। तो जब भी कभी इस तरीके का क्वेश्चन आ जाए तो आपको ऐसी कंडीशन में क्या करना है कि आपको यह देखना है कि कपड़े की धुलाई पूछी है ना, इसमें पूरे क्वेश्चन को पढ़ने के बाद रियल लाइफ में आ जाना है और आपको देखना है कपड़े की धुलाई में क्या प्रयुक्त होता है रियल में। तो कपड़े की धुलाई में रियल में साबुन प्रयुक्त होता है और साबुन को इन्होंने क्या कहा है, स्याही। कपड़े की धुलाई में क्या प्रयुक्त होगा, ये पूछा है। तो कपड़े की धुलाई में प्रयुक्त होता है साबुन, लेकिन साबुन का नाम इन्होंने चेंज करके क्या कर दिया, स्याही। ना तो तुम्हें पीछे देखना है कि साबुन किसे कहा गया था, ना तुम्हें आगे देखना है कि स्याही को शहद किया गया है। हमें तो ये देखना है जिस चीज का पूछा है, जैसे कपड़े की धुलाई में क्या प्रयुक्त होता है, तो कपड़े की धुलाई में क्या प्रयुक्त होता है, साबुन। और साबुन को इन्होंने क्या कहा है, स्याही। तो इनके अकॉर्डिंग कपड़े की धुलाई में क्या प्रयुक्त होगा, स्याही, ऑप्शन बी। ठीक है, इसका आंसर हो गया स्याही, ऑप्शन बी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो है दिशा और दूरी से। ठीक है, रूपा एक स्थान से रूपा एक स्थान से दूसरे स्था, एक स्थान से चलती है और पंद्रह मीटर पश्चिम की ओर जाती है। ठीक है, अब देखो दिशा और दूरी से, रूपा एक स्थान से चलती है और पंद्रह मीटर पश्चिम की ओर जाती है। पंद्रह मीटर पश्चिम की ओर जाएगी तो इधर ही तो जाएगी बच्चों, पश्चिम इधर होता है। मैं आपको बता चुका हूं कई बार दिशाएं कि पश्चिम, पूरब, उत्तर, दक्षिण। ठीक है, इन दोनों के बीच में उत्तर पूरब होता है, इन दोनों के बीच में दक्षिण पूरब होता है, इन दोनों के बीच में दक्षिण पश्चिम होता है, इन दोनों के बीच में उत्तर पश्चिम होता है। तो सबसे पहले रूपा एक स्थान से चलती है और पंद्रह मीटर कहां जाती है, पश्चिम की ओर। ठीक है, तो पश्चिम की ओर जाती है पंद्रह मीटर, तो इधर चली गई। ठीक है, फिर वह बाएं घूमती है, पंद्रह मीटर गई, फिर वह बाएं घूमती है, बाएं घूमेगी तो इधर जाएगी और कितना चलती है, बारह मीटर। देखो सबसे पहले एक स्थान से चलती है पंद्रह मीटर पश्चिम की ओर, फिर बाएं घूमी और बारह मीटर, फिर वह दाएं घूमकर चलती है, फिर वह दाएं घूमकर, अब इधर को आ रही है, दाएं घूमेगी तो इधर ही तो चलेगी, दाएं घूमकर चलती है। तो बताइए अब किस दिशा में जा रही है, तो वह अब किस दिशा में चल रही है, तो इधर को ही तो चल रही है। ठीक है, और इधर कौन सी दिशा होती है बच्चों, पश्चिम। इधर कौन सी दिशा होती है, पश्चिम। देखो सबसे पहले वो पश्चिम की ओर गई पंद्रह मीटर, फिर बाएं मुड़ी और बारह मीटर, फिर दाएं मुड़ी और चल रही है। तो कह रहे हैं किस दिशा में जा रही है, तो किस दिशा में जा रही है, पश्चिम में, यानी ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो गया। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखो ये क्वेश्चन मैंने पहले भी कराया था, ये दोबारा रिपीट हुआ है शायद। एक परिवार में तीन पिता, तीन पुत्र, दो पोते और एक परपोता है, तो बताइए परिवार में न्यूनतम कितने सदस्य हैं। तो देखो परिवार में कभी भी न्यूनतम की बात आ जाए ना तो एक जनरेशन से स्टार्ट करते हैं, एक कपल से स्टार्ट करते हैं, लेकिन यहाँ पर महिलाओं का जिक्र नहीं किया गया है, यहाँ पर केवल पुरुष पूछे गए हैं। तो जब केवल पुरुष पूछे गए हैं ना, तो आपको क्या करना है, किसी परिवार में अगर कोई परदादा बन गया या कोई परपोता आ गया परिवार में, तो उस परिवार में कम से कम कितनी जनरेशन रह रही है, चार जनरेशन रह रही है। कम से कम कितनी जनरेशन रह रही है, चार। ठीक है, तो इस परिवार में कम से कम कितने पुरुष सदस्य होने चाहिए, कम से कम चार पुरुष सदस्य तो होने ही चाहिए, क्योंकि इस परिवार में परपोता भी है। तो देखो कम से कम चार पुरुष सदस्य होने चाहिए, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, चार। कैसे, इस परिवार में देखो तीन तो पिता हैं, तीन पुत्र हैं, दो पोते हैं और एक क्या है, परपोता। तो देखो तीन पिता कैसे हैं, ये जो है ना ये इस वाले का पिता है, एक पिता, ये वाला जो है ये इस वाले के पिता है दो, ये वाले जो हैं ये इस वाले के पिता। कितने पिता हो गए, तीन पिता। अब देखो तीन पुत्र गिनो, ये वाले जो हैं ये इसका पुत्र, ये वाला जो है ये इसका पुत्र, ये वाला जो है ये इसका पुत्र। कितने पुत्र हो गए? तीन पुत्र। तीन पिता हो गए, तीन पुत्र। अब देखो दो पोते, ये जो है ना थर्ड वाला, ये फर्स्ट वाले का कौन है? पोता, ठीक है। ऐसे ही ये जो लास्ट वाला है ये सेकंड वाले का पोता है, दो पोते हो गए, ठीक है। अब एक परपोता आपको दिखाई दे रहा है, सबसे पहले वाले का सबसे लास्ट वाला कौन है? परपोता। समझ गए? यानी कम से कम इस परिवार में कितने पुरुष सदस्य हैं? चार। कम से कम का मतलब है फिर उससे कम नहीं। अगर हम इसमें से एक व्यक्ति भी कम कर दें तो इस परिवार में ना तो तीन पिता होंगे ना तीन पुत्र, सारी कंडीशन गलत हो जाएगी। तो कम से कम कितने पुरुष सदस्य होने चाहिए? न्यूनतम दिया है ना इसमें लिखा हुआ, तो न्यूनतम कितने पुरुष सदस्य होने चाहिए? चार। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा चार। ठीक है, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, आज के लिए इतना ही रहने दे रहे हैं। ठीक है, आपको पूरी क्लास समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आज के लिए इतना ही, thank you.